हम हैं ढोंग प्रकाश राजभर, आप सभी को हमारा प्रणाम है। हाँ, हम सुसु भाजपा के अध्यक्ष हैं और बहुत बड़े ढुनगू आदमी हैं, आप लोग तो देख ही रहे हैं। हाँ, हमको जब भी मौका मिलता है इधर से उधर और उधर से इधर ढुनग ही जाते हैं। हाँ, तो इस बार फिर ढुनक करके हम भाजपा के साथ में आ गए हैं। तो modi जी को कोटि कोटि वंदन है और amit shah जी के चरणों में लोट लोट वंदन है। हमारा कोई ईमान धर्म नहीं है, तो बस यही आइडियोलॉजी उन लोगों को अच्छी लग गई, उनका भी कोई ईमान धर्म नहीं है, तो हम लोग सब साथ में हो गए, देश हित में, जनता के हित में, आ, देश के कल्याण के लिए हम लोग जो है ढुनक करके इधर आ गए हैं। अब तमाम लोग हमारे बारे में पता नहीं क्या क्या कह रहे हैं। कहते हैं कि पहले ये कह रहे थे कि वो हमने कहा था एक बार कि अब अगर भगवान भी कहेंगे तो भी हम भाजपा के साथ नहीं आएंगे, लेकिन देखो हम अपनी बात से पलट गए और आ गए भाजपा के साथ में। हाँ, तो हम बहुत पलटू हैं और यही शायद जो आइडियोलॉजी है, हमने भगवान को धोखा दिया। अच्छा, वो लोग भी इतने साल से भगवान को धोखा दे रहे हैं, तो ये जो दोनों लोगों का आइडियोलॉजी है बस यही आपस में मैच कर गया है। इसीलिए जनता के विकास के लिए, देश के उसके लिए हम ढुनक के इधर आ गए। हम वैसे तो हाँ जानते हैं ढोंग प्रकाश राजभर को सब लोग जानते हैं कि हम पिछड़ों के कितने बड़े नेता हैं, हम्म, लेकिन हमने पिछड़ों के लिए आज तक क्या किया है आप बताइए? कुछ किया? नहीं किया। तो ऐसे ही भाजपा वाले भी सेम आइडियोलॉजी, वो लोग भी पिछड़ा ये सब करते हैं लेकिन कुछ नहीं किए, हम भी करते हैं, तो हम लोगों का आइडियोलॉजी जो है मैच कर गया है। इसलिए हम लोग साथ में मिल करके, हम्म, अब जैसे modi जी कहते हैं कि किसी भी भ्रष्टाचारी को और इसको आ, पापी को और गैंगस्टर और बदमाश सब जो है किसी को छोड़ा नहीं जाएगा, तो अब देखो मुख्तार अंसारी का जो बिटवा हमारे साथ था, तो अब सब modi, amit shah, yogi सब हम लोग सब साथ में हो गए हैं, तो ये सब कोई मामला रह नहीं जाता है। तो बस यही आइडियोलॉजी जो है हमारी उनकी मैच हो गई है। एक मिनट, कोई दूसरा पार्टी का भी ऑफर आ रहा है। अरे नहीं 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 नहीं, ये ऑफर ठीक नहीं है इन लोगों का। हाँ, हम क्या है, सत्ता के लोभी आदमी हैं, इनका कोई <laughs> भरोसा नहीं है, इनकी सत्ता कहाँ, इनका सत्ता आने वाला है, तो हम सत्ता के लोभी हैं। तो बस यही भाजपा वाले भी वैसे तो आइडियोलॉजी हमारी दोनों को मैच कर गई, जो हम सोचते हैं सत्ता, तो वही तो हम लोगों को जो है आइडियोलॉजी मैच कर गई है। तो हम सब NDA और भाजपा सब साथ में ही हो गए हैं। अब क्या है कि लोग दो चार दिन गाली वाली देंगे कि पहले हम इतना गाली दिए भाजपा को, बहुत गाली दिए भाजपा को, कहा था कि yogi जी भीख मांगेंगे और ये बहुत लुटेरे हैं, बहुत झूठे हैं, ये सब modi और ये सब yogi, amit shah, भारतीय जनता बहुत झूठी नहीं, हम बहुत गाली दिए। हाँ, लेकिन जैसे हम पक्के हैं कोई फर्क नहीं पड़ता, ऐसे वो लोग भी कितना गाली दिया कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये दोनों को आइडियोलॉजी जो है मैच करती है, इसीलिए हम लोग साथ में आ गए हैं। दो चार दिन गाली वाली, अब गाली तो देखिए modi जी खुद कहते हैं कि हमको दो ढाई किलो गाली रोज मिलता है, तो हम गाली को पौष्टिक आहार समझ के इस्तेमाल कर लेते हैं। तो हम पिछड़ों के नेता हैं, तो क्या हमको पौष्टिक आहार की जरूरत नहीं है? हाँ? दो चार दिन सब गाली वाली देंगे तो हमको भी पौष्टिक आहार मिलेगा। हाँ, हम बहुत बड़े ढुनगू, बहुत बड़े दल बदलू, सत्ता लोभी और मतलब समझ ही गए होंगे, अब हमको बताने के क्या जरूरत है। हमारे बारे में हमसे ज़्यादा तो आप सब लोग समझ रहे हैं। हाँ, अब ये जो देख रहे हैं हमारा पीला वाला, ये पीला जो है था नहीं सफ़ेद था, लेकिन इधर हम ढूंढ गए, कभी उधर ढूंढ गए, कभी सत्ता के लालच में उधर भटके, इसको गाली दिया, उधर झूठ बोले, हाँ, उधर ऊट पटांग बके, उधर गाली दिया, इसके साथ उसके साथ, तो ये सब इधर उधर घना करते करते ये पीला पड़ गया है, ये पीला था नहीं। तो हम जो है प्रणाम हमारा सुसु भाजपा के अध्यक्ष ढोंग प्रकाश राजभर आपकी सेवा में प्रदेश और देश को हम आगे ले जाने के लिए किसी भी स्तर तक गिरने के लिए तैयार हैं। आप तो देख ही रहे हैं और कितना गिरेंगे आप भाई, इतना तो गिर ही चुके हैं। बस वही आइडियोलॉजी का मामला है। तो वो लोग भी सेम ऐसे ही हैं, सत्ता के लिए कितना भी नीचे गिरने को तैयार रहते हैं। तो हमारा भी तो आइडियोलॉजी मैच कर रहा है, तो ये आइडियोलॉजी ही देश को आगे बढ़ाता है। तो हम देश को आगे बढ़ाने के लिए और सब कल्याण के लिए, हाँ, ढोंग प्रकाश राजभर आपकी सेवा में उपस्थित है। और 24 में तो वही जिसको गाली वाली देते तो हम वही आएगा, हमको लग रहा है, तभी तो हम उसके साथ आए हैं। और फिर 24 का देखेंगे क्या होगा आगे, फिर कुछ अच्छा नहीं होगा तो फिर ढुनक के कहीं दूसरी तरफ जाएंगे, तीसरी तरफ जाएंगे। हमको ढुनकने में कोई दिक्कत नहीं है, देश हित में, जनता के लिए, पिछड़ों के लिए हम लगातार जो है ढुनक रहे हैं, ढुनकते रहेंगे। तो ढोंग प्रकाश राजभर का आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। ख्याल रखिए, आगे जब ढूंढेंगे कहीं इधर उधर तो आपको सूचना अपने आप ही मिल जाएगी। फिर चार छः ठो दस बीस पचास जितना गाली देना है दे लेना। गाली हमको कोई फर्क नहीं पड़ता है सर, गाली ही खाने के लिए हमको लगता है, बट ठीक है। हाँ, एक पार्टी का और ऑफर आ रहा है ना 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 ना, हाँ ठीक है।